आप सभी इस वक्त बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर टाटा पावर के बारे में। इस स्टॉक में दोस्तों खुद कंपनी के CEO ने बताया फ्यूचर के प्लान, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। क्या कंपनी में दोस्तों आने वाले सालों में इंप्रूवमेंट होने वाली है, वो यहाँ पर उन्होंने डिस्कस किया, वो यहाँ पर हम देखेंगे। और मैं आपको कहूँगा कि आप अंडरस्टैंडिंग करना दोस्तों, ये स्टॉक आपको पूरी तरीके से पैसे कमा के देगा। अभी तक भी कमा के दे रहा है दोस्तों, बहुत से लोग कमा रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि स्टॉक में डेली बेसिस पर इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। और कंपनी के जो यहाँ पर बिजनेस में भी हम यहाँ पर देखें तो आपको यहाँ पर दोस्तों ज़बरदस्त तरीके से परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। तो आप सभी चीज़ें अंडरस्टैंडिंग करना। देखिए अभी भी आपके हाथ से कोई मौका नहीं गया कि टाटा पावर का शेयर अभी आपको बहुत सस्ते दाम पर मिलेगा, ऐसा सोचकर नहीं चलना। अभी भी अपॉर्चुनिटी है, आप चाहते हो आने वाले ईयर्स में बढ़िया तरीके से प्रॉफिट कमाना, तो दोस्तों अभी से स्टॉक पर यहाँ पर आपकी कड़ी नजर रहनी चाहिए। जो भी प्राइस आपको सूटेबल लगे आप यहाँ पर जरूर इसमें अंडरस्टैंडिंग कर कर खरीदारी के लिए सोचना है। क्योंकि देखिए इस स्टॉक में दोस्तों आज देखना कैसे बम्पर तेजी देखने को मिली है, क्योंकि जो यहाँ पर एमडी, मैनेजिंग डायरेक्टर और CEO उनके जो यहाँ पर दोस्तों बयान होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, खास कर कर कंपनी में ग्रोथ लाने के लिए। और आपको कहूँगा उनको सब कुछ पता होता है कंपनी के अंदर का और बाहर का भी, इसलिए कहता हूं कि आप अंडरस्टैंडिंग करते रहिए, आप डेफिनेटली पैसे कमाएंगे। और दोस्तों पिछली बार भी मैंने आपको इंटरव्यू बताया था, तब से लेकर अभी तक देखेंगे तो स्टॉक ने आपको यहाँ पर दोस्तों कम से कम 25-20% का रिटर्न दे दिया। तो ये पावर होती है एमडी के या यहाँ पर जो CEO होते हैं उनके यहाँ पर जो इंटरव्यू होते हैं उसके अंदर। चलिए देख लेते हैं दोस्तों। देखिए आज स्टॉक ने 9% के करीब की तेजी दिखा दी, 191 रुपीज पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। और आप यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग करेंगे तो पता चल जाए, एक महीने में देखिए 46% का रिटर्न दिया। बोल तो इसमें क्वालिटी है दोस्तों, ये आपको समझ में आता होगा। और मैं आपको कहूँगा कि यहाँ पर टाटा पावर एक क्वालिटी वाला ही स्टॉक है। देखिए दोस्तों जो बिजनेस फ्यूचर में इतने ज़्यादा चलने वाले हैं ज़बरदस्त तरीके से, उन पर सभी यहाँ पर आज से निवेश करना चाहते हैं। आप यहाँ पर इस स्टॉक को अदरवाइज लेना नहीं, जैसे कि निगलेक्ट करने जैसा, ऐसा कभी भी नहीं समझना, क्योंकि ये स्टॉक बहुत बड़ी क्वालिटी यहाँ पर लगाने वाला है भारत में। क्योंकि देखिए जैसे टेस्ला दोस्तों इंडिया में आकर लॉन्च करेंगे और यहाँ पर लगातार जो इम्प्रूवमेंट करेंगे उसका भी फायदा दोस्तों इसको मिलेगा, क्योंकि इसके ऑलरेडी यहाँ पर ChargingStation अवेलेबल है। ऐसा कभी नहीं होता है कि चार्जिंग खत्म हो गई व्हीकल में कि तो क्या हम हमारे कंपनी का व्हीकल का ChargingStation तो ढूंढेंगे, ऐसा नहीं होता। जहाँ मिल जाए जो भी ChargingStation रहे वहाँ से चार्जिंग कर लेते हैं। इसलिए दोस्तों यहाँ पर जो नेटवर्क जिस कंपनी का ज़्यादा बड़ा होगा ChargingStation का, वो कंपनी बहुत ज़्यादा बेनिफिट कमाएगी, क्योंकि आप सभी जानते हैं इतने सारे व्हीकल है और आपको पता है दोस्तों इंडिया की पॉपुलेशन भी कितनी ज़्यादा है।
तो हर एक पर्सन के पास भी हम एक एक व्हीकल पकड़े तो देखिए कितना दोस्तों डेढ़ सौ करोड़ के करीब यहाँ पर व्हीकल चल जाएंगे। इतना इतना ज़्यादा यहाँ पर व्हीकल का यहाँ पर डिमांड है। और मैं आपको कहूँगा ये ज़रूरत का यहाँ पर पार्ट बनी है। प्रैक्टिकल चीज़ें देखिए, ये व्हीकल के बिजनेस में क्यों फ़ायदे हैं, क्यों यहाँ पर इनमें इम्प्रूवमेंट आ रही है, लोग क्यों पैसे लगा रहे हैं, म्यूचुअल फंड क्यों लगा रहे हैं, कंपनी के प्रमोटर भी स्टेक क्यों बढ़ा रहे हैं, वो भी अंडरस्टैंडिंग करना पता चल जाएगा। और दोस्तों जैसे एक साल की बात करें तो देखिए स्टॉक यहाँ पर ढाई गुना मल्टी बैगर बन गया। बोल तो देखिए 200 से भी ज़्यादा, जैसे 260 के भी ऊपर का रिटर्न दे दिया है स्टॉक ने दोस्तों, और इसी को कहते हैं मल्टी बैगर स्टॉक। अभी तो मैं आपको कहूँगा ये 220 तक का टारगेट दिखाने का अचीवमेंट करेगा। और आप यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग करना दोस्तों, 200 प्लस ये डॉट आपको जल्दी जाते हुए नजर आएगा क्योंकि इसमें इतनी एबिलिटी है। और आज देख सकते हैं इसमें आपको ढाई करोड़ क्वांटिटी निवेशक ने यहाँ पर खरीदे हैं दोस्तों। और यहाँ पर आपको कहूँगा पूरे दिन में 10 करोड़ क्वांटिटी ट्रेड हुई है, 10 करोड़। आप समझ सकते हैं कितना बड़ा वैल्यूम है स्टॉक में। और यहाँ पर आपको नजर भी आएगा दोस्तों, इसमें आपको कहूँगा एक एक बार तेईस हजार, चालीस हजार ऐसी क्वांटिटी खरीदी जा रही है। इतनी जबरदस्त क्वांटिटी क्यों खरीदते हैं लोग? क्योंकि उन्हें पता है ना कि कंपनी में जबरदस्त बात है। देखिए दोस्तों, Tata Power is eyeing double digit R O C, R O E जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो आर ओ सी ई, वो भी दोस्तों in the next two to three years. किसने बताया? M D, managing director and CEO. ये देखिए 11 अक्टूबर की न्यूज़ है दोस्तों। और यहाँ पर देखिए जो कंपनी यहाँ पर डिसाइड कर चुकी है कि देखिए टाटा पावर ने रिड्यूशन करने का और साथ साथ expanding renewable business and expand full effort of its restructuring effort, जो मैंने आपको बताया पिछले बार भी, जो थर्मल के बिजनेस थे उनके वो रिस्ट्रक्चर कर कर क्या करना चाहते हैं, रिन्यूएबल लाना चाहते हैं, ये सब कुछ उन्होंने बताया। अभी भी यहाँ पर आपको कहूँगा ये सभी चीज़ें जो दोस्तों अभी उन्होंने रिपीट भी की है, क्योंकि उन्हें पता है ना कि चीज़ों का इंपॉर्टेंस ज़्यादा है कंपनी पर, इसलिए उन्होंने जो चीज़ें पहले भी डिस्कस की थी वही यहाँ पर अभी प्रेजेंट की और उसी का ही असर देखने को मिला। बेवजह स्टॉक यहाँ पर नहीं दौड़ता, हाई वॉल्यूम ग्रोथ और साथ साथ या ऐसी अलग अलग न्यूज़ दोस्तों। पावर स्टॉक इन द यहाँ पर लाइम डिमांड, लाइट डिमांड की वजह से दोस्तों इनकी यहाँ पर ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर परफॉर्म कर रही है टाटा पावर हो। इस स्टॉक ने तो ऑल टाइम यहाँ पर हाई बना ही लिया है। और आपको कहूँगा कुछ और भी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती है, जैसे कि टाटा पावर ने बताया दोस्तों कोल शॉर्टेज चल रहा है क्राइसिस में। यहाँ पर देखिए जो टाटा पावर के जो आपको कहूँगा थर्मल पर डिपेंडेंट थे, दिल्ली में का एक डिस्ट्रीब्यूशन करने वाला, वहाँ पर थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है, बट हम यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं कि रिन्यूएबल में ज़्यादा हम यहाँ पर फोर्स कर सके और उससे यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन कर सके। यहाँ पर मैंने जैसे आपको पहले बताया कि कंपनी यही चाहती है कि जो थर्मल के है वो कम हो जाए। और वो आपको भी पता है दोस्तों कि जो कोयला है वो एक दिन कभी ना कभी ख़त्म ज़रूर होगा। तो इसलिए यहाँ पर आप अंडरस्टैंडिंग कर कर ही चलना है कि यहाँ पर आपको रिन्यूएबल में ज़्यादा टाटा पावर आते हुए नजर आएगा और सोलार से जुड़े हुए यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रोडक्ट रहेंगे मार्केट में टाटा पावर अवेलेबल करा देगा। Thank you so much.